आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कैसे आप IRCTC की वेबसाइट से 100% यहाँ पर tatkal ticket की बुकिंग कर सकते हो। अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो आप मोबाइल फ़ोन से भी बुकिंग कर पाओगे, अगर आपके पास लैपटॉप है तो और ज़्यादा बेस्ट है, आप लैपटॉप से भी बुकिंग कर पाओगे। मोबाइल फ़ोन से कैसे बुकिंग करना है वो भी मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो में। दोस्तों यहाँ पर जो भी tatkal ticket का मैं प्रोसेस बताऊँगा बुकिंग करने का, आपको वैसे ही फॉलो करना है। आप लोगों के ही कमेंट की वजह से मैं इस वीडियो को बना रहा हूं। आप लोगों ने ही मेरे से कमेंट में पूछा था कि भाई वेबसाइट से कैसे fast ticket booking कर सकते हैं, तो आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है, तो प्लीज़ स्किप मत करना। जो लोग tatkal ticket बुकिंग नहीं कर पाते हैं इस वीडियो के बाद I know वो लोग 100% यहाँ से ticket बुकिंग करेंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए। लेकिन जो लोग पहली बार चैनल पे आए हो तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मेरे साथ जुड़ जाओगे तो काफ़ी सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोग कुछ दिखाना चाहूँगा। अगर आप tatkal ticket की बुकिंग किसी भी कीवर्ड्स को सर्च करोगे, किसी भी चीज़ को आप सर्च करोगे tatkal ticket की बुकिंग कैसे करें, मोबाइल से कैसे बुकिंग करें, तो यहाँ पर दोस्तों टॉप चैनल की लिस्ट में मेरे चैनल आता है। तो आप लोगों का प्यार है ये, तो ऐसे ही प्यार अपना बनाए रखना। काफ़ी लोगों को मेरे वीडियोज़ को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और काफ़ी उनका फ़ायदा हो रहा है, तभी दोस्तों आज टॉप चैनल के लिस्ट में यहाँ पर सबसे पहले नंबर पे है। तो यहाँ पर आप जैसा कि स्क्रीन पे देख सकते हो। अब वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पर फाइनली 11 बजने वाला है और मैं 11 बजते ही दोस्तों tatkal ticket की बुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर दूंगा और आपको मैं समझाऊंगा। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, अगर आप मोबाइल फ़ोन से बुकिंग करना चाहते हो तो आपको अपने जाना है गूगल के क्रोम में, और वहाँ क्रोम में जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है यहाँ पर IRCTC. जैसे दोस्तों आप IRCTC सर्च करोगे, साइड में दोस्तों थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है और नीचे जाकर यहाँ पर डेस्कटॉप साइड कर देना है। दोस्तों जैसा लैपटॉप के अंदर में ओपन होता है सेम वैसे के वैसे आपके मोबाइल फ़ोन में लैपटॉप की तरह ओपन हो जाएगा और आप इजीली यहाँ पर अपने IRCTC की वेबसाइट में चले जाओगे और वहाँ पर अपना लॉगिन कर लेना, आईडी पासवर्ड यूज़र आईडी डालकर। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पर मैं लॉगिन करके रखा हूँ, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पर लॉग आउट कर दूंगा। आपको मैं बताता हूँ यहाँ पर लॉगिन कब होना है। दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन होना है, यानी कि अभी दस बज के पचास मिनट हो रहा है, तो यानी कि आपको दस बज के अंठावन मिनट पे, यानी कि इलेवन सॉरी टेन फिफ्टी एट में आपको यहाँ पर लॉगिन हो जाना है। यहाँ पर दोस्तों मैं बुकिंग करने वाला हूँ स्लीपर के लिए, स्लीपर क्लास की टिकट के लिए। तो मैं चलिए ग्यारह बजते ही आपको ये प्रोसेस मैं स्टार्ट करता हूँ और आपको एक एक करके मैं समझाता हूँ कि कैसे आपको बुकिंग करना है। तो आ गया हूँ दोस्तों अपने वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर टाइम होने वाला है, तो आप लोगों को भी क्या करना है, अब लॉगिन हो जाना है। जैसा कि टेन फिफ्टी एट हो चुका है, जैसा कि आपको देख सकते हो यहाँ पर, तो आपको इसी टाइम में यहाँ पर लॉगिन होना है। और जैसा कि मैं लॉगिन हो चुका हूँ, सिंपल यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है, जहाँ भी आप जाना चाहते हो फ्रॉम में जाकर डाल देना, सॉरी जहाँ से आप जाना चाहते हो फ्रॉम में डाल देना, टू में जहां आप जाना चाहते हो उस डेट को आप सेलेक्ट कर लेना। दोस्तों यहाँ पर तत्काल की बुकिंग है, यानी कि एक दिन पहले होती है, आप सभी को पता है। और एक चीज़ काफ़ी लोगों को नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, एसी का दोस्तों दस बजे से है और स्लीपर का यहाँ पर ग्यारह बजे से बुकिंग होता है।
तो यहाँ पर दोस्तों सारा कुछ डिटेल मैं फिल कर लिया हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो। और यहाँ पर जनरल को हटाकर मैं यहाँ पर तत्काल सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। और ये जो भी डाटा है ये आपको फिल कर लेना, यानी कि जो भी ticket booking करने का प्रोसेस है स्टार्टिंग का, वो मैं आपको पहला स्टेप मैं आपको बता दिया। ये चीज़ आपको करके रखना है। ये नहीं कि काफ़ी लोग क्या करते हैं, ये चीज़ सारा कुछ फिल करने के बाद पहले ही सर्च करके रख देते हैं। जैसे कि ये फिल किए और ये सर्च में जाकर सर्च ट्रेन में चले गए, जो कि उनको ticket शो नहीं करता है। यही वजह है कि ticket उनसे बुकिंग नहीं होता और लॉग आउट हो जाता है। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। सारा कुछ फिल करने के बाद आपको वेट करना है यहाँ पर, यानी कि ग्यारह बजकर चार पाँच सेकेंड होने का। तो मेरे पास दोस्तों साइड में एक स्टॉप वॉच भी मैं लगा रखा हूँ, यानी कि जो मेरे में सेकेंड भी बताता है, तो मैं साइड में रख चुका हूँ। आप लोग भी ऐसा कर सकते हो, नहीं है तो कोई नहीं, अपने हिसाब से समझ लेना कि हो चुका होगा टाइमिंग। यहाँ पर जैसा कि टाइमिंग होने वाला है, थोड़ा सा वेट करते हैं। आप लोग चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो और लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों एक लाइक आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा मेरे लिए मोटिवेशन होता है और भी वीडियोज़ बनाने के लिए। दोस्तों आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है वीडियो बनाने के पीछे। तो अब मैं यहाँ पर दोस्तों टाइम हो चुका है ग्यारह बजकर दो तीन सेकंड हो निकल चुका है और यहाँ पर सारा कुछ फिल करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पर दोस्तों सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आप सर्च में क्लिक करते हो दोस्तों इस तरह का आप शो करने लगे, काफ़ी जगह पे ट्रेन शो नहीं करेगा, तो आपको स्लीपर वाला क्लास ढूंढना है। ये सारा एसी है दोस्तों, तो मैं यहाँ पर स्लीपर में यहाँ पर जैसा कि नीचे देख सकते हो, इसमें मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर सभी के साथ ऐसा प्रॉब्लम होता है प्लीज़ वेट का, तो आप लोग यहाँ पर वेट करना है, ये नहीं कि आपको छोड़ देना है, आ, हटा देना है, नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है यहाँ पर। और मेरा वाईफाई कनेक्ट है मेरे पास यहाँ दोस्तों, इतना स्पीड सौ एम बी पी एस का स्पीड का वाईफाई लगा हुआ है, तो भी आप देख सकते हो क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप लोग वेट करना प्लीज़, घबराना नहीं आ, कि बैक कर देना, आप लोग थोड़ा सा वेट करना। वेबसाइट है, थोड़ा सा लेट काम करता ही है, सभी के साथ ऐसा है। तो इसमें दोस्तों यहाँ फ़िलहाल जो है ट्रेन सीट अवेलेबल नहीं शो किया, मैं नीचे देख लेता हूँ नीचे में क्या प्रोसेस है। दोस्तों यहाँ पर सीट अवेलेबल हो चुका है, लेट नहीं करना है आपको, बुकिंग बुक नाउ पे क्लिक करना है, I agree पे क्लिक करना है फास्टली और येस पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो पैसेंजर डिटेल में जाकर आपको पैसेंजर डिटेल डालना है। अब यहाँ पर काफ़ी लोग पैसेंजर डिटेल फिल करने लगते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, जो भी आप लोगों ने पहले से डिटेल फिल कर रखा है बस उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं अपना ही ticket यहाँ पर ले लेता हूँ और यहाँ पर सारा कुछ ऑलरेडी मैं पहले से फिल कर रखा हूँ। और मास्टर लिस्ट का दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ध्यान रखा जाता है, तो आप लोग ऐसा गलती मत करना। मास्टर लिस्ट काफ़ी लोगों को नहीं पता है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पर मैं आपको ticket booking करने का सिस्टम बता देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये फिल करने का, पैसेंजर डिटेल फिल करने वाला सिस्टम। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। सपोज मैं यहाँ पर अभी कुछ भी डाल देता हूँ दोस्तों, ये मेरा नंबर नहीं है, तो आप लोग प्लीज़ इसका कुछ भी मिसयूज मत करना कि मेरा नंबर समझ के आप लोग इसके कॉल करने लगना, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। ये मेरा नंबर दोस्तों बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर एड्रेस में जाकर दोस्तों आपको एड्रेस, वैसा एड्रेस फिल करना है जो शॉर्ट में आप यहाँ पर फिल कर सको। तो यहाँ पर मैं फटाक से अपना जो भी है एड्रेस वो फिल कर दे रहा हूँ। और दोस्तों ये भी ये एड्रेस आपको सही सही फिल करना है जहाँ का आप फिल कर रहे हो, ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखना है, अदरवाइज आप लोग कहीं भी मत फिल कर देना। देख सकते हो यहाँ पर ऑटोमेटिक सारा कुछ आ गया, तो आप लोगों को कुछ भी यहाँ पर नहीं करना है कि अब कुछ छेड़छाड़ करना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर छोड़ देना है। और यहाँ पर नीचे आने के बाद ये सब में आपको कुछ नहीं करना है। काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं कि दोस्तों इसमें परफॉर्मेंस वगैरह में क्या डालें, तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं डालना है, जो अदर परफॉर्मेंस है ये सब में आपको कुछ भी नहीं डालना है। और सिंपल यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो भी ट्रैवल इंश्योरेंस लेना है या नहीं, वो मैं आपको सजेस्ट करूँगा ले लेना, येस पे क्लिक कर देना। और यहाँ पर पे, पे भीम यूपीआई करना। दोस्तों यहाँ पर क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पेमेंट नहीं करना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइमिंग निकल जाता है इसी चक्कर में, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के चक्कर में। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, डायरेक्ट आपको भीम यूपीआई में करना है। और एक बार आप चाहो तो सारा डिटेल फिर से एक बार चेक कर सकते हो। और नीचे यहाँ पर कंफर्म पे कंटिन्यू पे क्लिक करना। और कंटिन्यू पे जाने के बाद दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो अभी सीट अवेलेबल है 51, यानी कि कंफर्म होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपको फटाक से क्या करना है, फिल कर लेना है। जो भी यहाँ पर मेरा ये प्रॉब्लम है थोड़ा सा कि सजेशन में आने लगता है, तो आपको ये चीज़ आप लोगों में नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर बुक नाउ कंटिन्यू पे, सॉरी बुक नाउ पे नहीं, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो फिर ये प्रॉब्लम जो कि राउंड वाला ये सभी के साथ होता है। मेरा जो कैप्चर कोड हो गया गलत, तो यानी कि देखो टिकट होता है कि नहीं, क्योंकि मेरा तो गलत हो गया। आप लोग गलत बुकिंग मत करना, सॉरी आप लोग गलत फील नहीं करना, नहीं तो मेरे तरह ही आप लोगों को भी ये चीज़ प्रॉब्लम होगा। देखते हैं फ़िलहाल क्या होता है और कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, फिर गलत हो चुका, यानी कि दोस्तों पता नहीं आज क्या हो रहा है मेरे साथ, ये गलत होने का सिस्टम ही चला जा रहा है मेरे साथ। तो यहाँ फिर से मैं देखता हूँ डालकर एक बार आ, लास्ट कंटिन्यू करता हूँ, एक बार चेक कर लेता हूँ फिर से। और यहाँ पर शायद फाइनली दोस्तों इस बार मेरा हो चुका है। और यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो पेमेंट करने का ऑप्शन आ गया है। अगर आप पेमेंट मैं करना चाहूँ तो यहाँ पर पे पे, पे एस बुक पे जाना होगा। और यहाँ पर दोस्तों पेमेंट के लिए क्या एरर आ रहा है कुछ, ये चीज़ मैं देख लेता हूँ। भीम सेलेक्ट करना है यहाँ पर भीम यूपीआई। यहाँ पर दोस्तों पेटीएम या फिर जो भी आप सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर मैं फिलहाल जो पेटीएम ही करूँगा। तो यहाँ पर ऐसे जाना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। अगर आपने यूपीआई सेलेक्ट कर रखा है तो आपको यूपीआई पे क्लिक करना है और अपना यहाँ यूपीआई आईडी डालना है। जो भी आप लोगों ने वो यूपीआई आईडी आप लोग यूज़ करते हो अपने फ़ोन में, तो यहाँ पर मैं फटाक से अपना डाल देता हूँ यूपीआई आईडी। दोस्तों मेरा यूपीआई आईडी गलत हो चुका था इसलिए उसे दोस्तों आप लोग ये भी कर सकते हो, यहाँ पर कॉपी कर सकते हो, कॉपी करके डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों मेरे फ़ोन के स्क्रीन में आप लोग दिख देख सकते हो, यहाँ पर आ, मेरा फ़ोन में भी रिकॉर्डिंग मैं स्टार्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों रिक्वेस्ट जो है वो पेमेंट का आ चुका है।
जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जस्ट अपना फ़ोन पे ओपन करता हूँ, साइड में आप लोग देख सकते हो। ये चीज़ आपको पहले से करके रखना है दोस्तों, फ़ोन पे आप लोग पहले से ओपन करके रखना, ये चीज़ गलती आप लोग मत करना। फ़ोन पे आप ओपन करके रखना। जैसे आप फ़ोन पे ओपन करोगे देख सकते हो यहाँ पर रिक्वेस्ट मेरा आ चुका है पेमेंट करने का। यहाँ पर जैसे मैं पेमेंट करूँगा ये टिकट यहाँ पर बुकिंग हो जाएगा बिल्कुल भी ईजिली, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होता। अब मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो के अंदर मैं कुछ गलतियाँ किया था। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर ये भी कर सकता था, अपना जो U P I I D था वो मैं कॉपी करके रख सकता था और डायरेक्ट यहाँ पर पेस्ट कर देता वहाँ पर, तो ईजिली मेरा फास्ट हो जाता और टाइम नहीं लगता। और कैप्चर कोड भी दोस्तों मैं डालने में काफ़ी ज़्यादा लेट कर दिया, जैसा कि आप सभी को पता ही है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है और ध्यान से करना है। अब मैं आपको बताता हूँ और एक चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस tatkal ticket के टाइमिंग में। आप लोग दोस्तों हमेशा क्या करना, जब भी आप टिकट बुकिंग करते हो तत्काल की, जब वहाँ पर नेम एड्रेस सॉरी जब नेम फिल करने के लिए आता है, अपना पैसेंजर डिटेल फिल करने के लिए आता है, तो आप लोग पहले से ही वो फिल करके रख सकते हो। काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा, कोई नहीं, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्दी यानी कि कल या परसों तक आ जाएगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आप लोग उस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करो।